जय हिंद दोस्तों, Anil Sir ITI channel आपसे बहुत बहुत स्वागत है। नसीराबाद छावनी परिषद की तरफ से पांचवी पास ITI Diploma और 12th pass out candidate के लिए परमानेंट रिक्रूटमेंट निकल के आया दोस्तों, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। फॉर्म और नोटिफिकेशन का लिंक आप Anil Sir ITI website पर करियर ऑप्शन में जाकर के देख सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, कई सारी वैकेंसी है, अप्रेंटिसशिप मेरिट लिस्ट रिजल्ट चैनल पर मौजूद है, उसको चेकआउट कर लीजिए। तब तक हम बात कर लेते हैं नसीराबाद छावनी परिषद के रिक्रूटमेंट के बारे में। दोस्तों इसका नोटिफिकेशन आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लीजिएगा और फॉर्म भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। यह ऑफिशियल नोटिफिकेशन दोस्तों 30 दिसंबर को जारी किया गया था और इसका जो फॉर्म भरने का नोट जो डेट है इक्कीस तारीख से स्टार्ट हुआ है, क्योंकि ये नोटिफिकेशन तो बहुत पहले आया था, लेकिन फॉर्म का लिंक जो है जब जब तक एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में नहीं आ जाता है तब तक फॉर्म भरना शुरू नहीं होता है। फाइनली एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में इक्कीस तारीख वाले में आ चुका है और इक्कीस तारीख से फॉर्म भरना शुरू हो चुका है। ठीक है, इक्कीस तारीख से फॉर्म भराएगा और इसका फॉर्म इक्कीस तारीख से लेकर के आपको बता देते हैं, फॉर्म जो है बीस फरवरी दो हज़ार तेईस तक भरा जाएगा दोस्तों। ठीक है, और इसके बारे में बता दें आपको तो देखिए इसमें सेंट्रल इंस्पेक्टर की वैकेंसी है, जिसमें टेंथ पास आउट Diploma वाले फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। एक पोस्ट है। एलडीसी के देखिए तो चार पोस्ट है, जिसमें 12th pass out form को अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर का सर्टिफिकेट होना चाहिए यहाँ पे। और इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो यहाँ पे एक पोस्ट है इलेक्ट्रीशियन के लिए और ITI इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से होना चाहिए। ब्लैक स्मिथ वेल्डर में देखें तो ITI वेल्डर ट्रेड होना चाहिए। लाइनमैन के लिए एक पोस्ट है दोस्तों, जो कि ITI के इलेक्ट्रीशियन या लाइनमैन ट्रेड वाले फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अब जो वैकेंसी है पांचवी क्लास के लिए है, इलेक्ट्रीशियन के हेल्पर के लिए एक पोस्ट है जिसे पांचवी क्लास वाले अप्लाई कर पाएंगे। वेल्डर के लिए है, वेल्डर में पांचवी पास जो है पांच सीटों पे है। माली का देखें तो माली के लिए दो सीट है जो कि पांच पांचवी क्लास के लिए है। चौकीदार के लिए देखिए गार्डनर के लिए है जो कि एक पोस्ट है पांचवी पास के लिए। पियोन की वैकेंसी जो कि चार पोस्ट है जिसे पांचवी क्लास के लिए है। चौकीदार की वैकेंसी दो है जो कि पांचवी क्लास के लिए है। सफाई वाला के, के लिए उन्नीस सीट है दोस्तों जो कि पांचवी पास वाले अप्लाई कर पाए हैं। एज की बात करें तो मिनिमम जनरल के लिए एज इक्कीस साल, मैक्सिमम तीस साल है और बाकी के लिए इक्कीस साल तो है। और साथ ही यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल गया ओबीसी को तीन साल और पाँच पाँच साल जो है एस सी एस टी को मिल गया है। ठीक है, एप्लीकेशन फीस आपका तीन सौ रुपया लगने वाला है, लेकिन अगर आप S C S T ex serviceman या वीडो है, डिवोर्स है, वीमेंस है, पी एच कैंडिडेट है तो आपके लिए फीस नहीं लगेगा। बाकी जो कैंडिडेट है उनके लिए तीन सौ रुपया लगेगा और ये तीन सौ रुपया का डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा chief executive officer cantonment board Nasirabad के नाम पे। और फॉर्म जो है ऑफलाइन के माध्यम से भरना है, आपको ये फॉर्म दे दिया जाएगा। ये फॉर्म को आपको स्पीड पोस्ट या जिस भी पोस्ट के माध्यम से आप भेजना चाहें इसको भेज सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो ये प्रिंट कर, करना है ए फोर साइज पे और उसको इसको भेजना होगा। ठीक है, अच्छे से फिलअप कर लीजिएगा। साथ ही ये डॉक्यूमेंट को खुद के अटेस्टेड करके खुद से साइन करके इसको भेजना होगा, ठीक है। इसको अच्छे देख लीजिए कौन कौन सा डॉक्यूमेंट है। साथ ही दो सेल्फ एड्रेस, खुद का एड्रेस लिखा हुआ है, दो सेल्फ एड्रेस इन्वेलप आपको तीस रुपया का पोस्टल स्टैम्प चिपका करके आपको भेजना होगा दोस्तों, ठीक है। एडमिट कार्ड आपको ऑफलाइन के माध्यम से आएगा और एग्जाम का जो डेट होगा उसी में दिया रहेगा। साथ ही आपको जो एग्जाम का डेट होगा और साथ ही एड्रेस और रिटन एग्जाम का टेस्ट जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको दिया रहेगा, उस पर आपको जाके चेकआउट करते रहना होगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखिए तो वहाँ पे हम अपडेट देते रहेंगे। सिलेक्शन की बात करें तो सभी का अलग अलग सिलेक्शन की प्रक्रिया है। वहीं हम ITI वालों की बात करें तो यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा, यहाँ पे रिटन एग्जाम होगा, उसी के बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, फिर आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। और इसको देखिएगा तो सभी का लगभग वही सेम है, रिटन टेस्ट के आधार पर यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। 120 नंबर का आपका एग्जाम होने वाला ऑब्जेक्टिव टाइप में। एलिजिबिलिटी की बात करें तो all over India candidate form को अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सिलेबस भी दिया गया आपको डिस्क्रिप्शन में, इसका पीडीएफ दे देंगे, इसको सिलेबस को चेकआउट कर लिया और फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए और आप एलिजिबल होंगे तो ठीक है। फॉर्म ऑफलाइन के माध्यम से पोस्ट करना है, फॉर्म इसको फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिए और फॉर्म को भेज दीजिएगा, ठीक है। तो ये नोटिफिकेशन था, इसकी जानकारी देनी थी हमें और उम्मीद करते हैं आपको हेल्प हेल्पफुल हुआ होगा। और भी कई सारी वैकेंसी है उसको चेकआउट कर सकते हैं, हालांकि सीटें कम रहती है लेकिन कई सारे cantonment board की वैकेंसी फिलहाल आई हुई है और आप अपने नज़दीकी कैंटोनमेंट बोर्ड को चेकआउट कर लीजिए। और अगर आपके नज़दीक में कोई कैंटोनमेंट बोर्ड है तो उसके बारे में नीचे कमेंट करिएगा, उसकी वीडियो आपको प्रोवाइड कर देंगे, जिसको चेकआउट कर लीजिए, ठीक है। लगभग सभी cantonment board की तरफ से ITI के लिए कुछ ना कुछ दो चार पाँच वैकेंसियाँ जरूर है दोस्तों, तो उसको देखना देख लीजिए। और अपने नज़दीकी जो छावनी है, आर्मी की छावनी या कैंटोनमेंट बोर्ड बोलते हैं, तो उस पर आप, आपको जॉब मिलने की संभावना ज़्यादा है, नज़दीक में ही होगा तो अच्छी खासी होगी। देख लीजिए जिसके लिए आप एलिजिबल होंगे, जिस कैंटोनमेंट बोर्ड के लिए पता कर लीजिए और नीचे कमेंट करिए, आपको इसकी वीडियो प्रोवाइड कर देंगे। मिलता है अगली वीडियो अगली जानकारी के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।